इस वीडियो में प्राइस बढ़ने के बावजूद अब गिरने क्यों लागा और आगी इसमें क्या हो सकता है यहां पे देखेंगे तक्रिपन दो परसेंगे आज भी गिरावड देखने को मिली है जिस विए से इस स्टॉक में जो इन्वेस्टर्स हैं काफी घबराना लाजि प्राइस बढ़ा तो कुछ लोगों पैसा नहीं बिना है उनकी चिंता लाजिम है उसी चिंता को दूर करने का इस वीडियो में पुरा प्रयास करूंगा आप सभी जानते हैं कि पीमसी फिनकॉर्प जो कंपनी है यह एक NBFC कंपनी है और NBFC कंपनियों का क्या काम होता है ज जो काम है NBFC से जो लोग नुवगरत देती है उससे जो कंपनी को इंटरेस्ट मिलता उससे इसकी कमाई होती तो यह तो अमें काम होगा कंपनी का जिसके बतार हम लोग यह समझ सकते हैं कि आने वाले समय में क्योंगी फाइनसर सेक्टर की कंपनी तो इसमें ग्रोथ हमें सा भी ज्यादा है यानि कि यहां पर दो चीज हम प्लस पॉइंट मिल गया एक तो मार्केट केप सोगोंड सूपर है पेने स्टोक में होने को बाज़ोद और सेयर प्राइस भी ठीक ठाक है और बुक वैलू सबसे बढ़ी है बात है कि स्टोक का पी का भी कम है यानि कि कोई नय किसी भी कमनिकी सेयर को बाई करते हैं और याब चांट पर आता है तो एसपाइक के साथ हमारा पैसा उसमें बढ़ जाता है तो हमारा प्रोफिट हो जाता है तो हमें इसमें रिटॉन लिक्विटी कुछ खास मायने नहीं रखता है हम आपको आगे सांट पर समझाएंगे च जो लेवल है एक और पर साथ पर सका यहाँ पर देख सकते हैं इसमें अभी भी होल्ड किया हुआ है और उनका होल्ड करना ठीक है दिलंबी जरीया है तो आप जिन लोग ने प्रोफिट बना ले उनके लिए बहुत अच्छी बात उनको बताई अब देखेंगे तो यहाँ यहाँ पर ट्रेंड लाइन सब बनाया है यह ट्रेंड लाइन का ब्रेक होने दीजिए ब्रेक होके प्राइस नीचे आता है तो कहां तका सकता है दूर पैसी पैसा तका सकता है यहाँ तका के फिर प्राइस आनेक बार फिर यहाँ से प्राइस मतलब सपोर्ट लेगे आप यहां पर भेजिंग कर सकते हैं तो नए और पुराने विक्तियों को क्या करना है मैंने यहां पर क्लिरली बता दिया है श्टॉक का प्राइस दीके नंभी हो थी में और भी उपर जाएगा यदि आपका नजरिया पांच साथ दसल का है तो कोई बात नहीं है तो आप बैस आपको देखेंगे तो आपको देखेंगा पिछले कुछ बाकर करता संग्तियों वेसिस इस इसका मतलब यह हुआ कि उपरेटिंगफ्ट इया हुआ कि कमायी ये पाटा यह रिजल्ट देखिए तब से लाश्क वाला क्वाटर राज रिजल्ट आ है काफी ज्यादा रहत इसमें कमणी का नेट पॉपिट बढ़ा है और अभी जो कि दिसमबर क्वाटर के रिजल्ट आने वाले हैं इसके बाद बीचे क्वाटर के रिजल्ट आएंगे उसको इसको और कमनी की कमाई बढ़ते हो ही आपको दीख रहेगा और कमनी को फंडमेंटल भी काफी मजबूत हो रहा है समय के साथ अब थोड़ा सब्सेयर होलिंग पेटर्स को बिस्तस कर ला है तो हम सब जानते हैं कि छोड़ी जो कमणीया होती है उन्हें प्रोपोटर्स की सदारी ज तो फिर आप सही समय देखिए इसमें प्रोफिट बुक कर लेजी कुई कि सोट टम वालों को सिर्फ प्रोफिट पर जिहां देना चाहिए तब आप इसमें बने रही है तो पीमस्टी फिंकॉप के बारे में जो जिनकारी थी मैंने आपको बता दी मैं इनित करता हूं आप संतुष्ट में मन में कोई भी स्वाल है कंफिजिने पुमें में जुरू पूछिए देखती के तुरुप से जूखर बाते करने विए आप उस पूंस्टा कर सकते हैं मिलते हैं तो तक धन्य बात शुक्रियाद